जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं बिहार की बहुप्रतीक्षित भर्ती बिहार शिक्षक भर्ती के बारे में। दोस्तों देखिए, बीपीएससी के जो सचिव हैं रवि भूषण जी, उनका भी रिसेंटली में एक इंटरव्यू आया था, ठीक है ना, और उसमें उन्होंने दोस्तों इस बिहार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड काफ़ी कुछ अपडेट दिया है और काफ़ी कुछ क्लियर कर दिया है, जैसे कि रोस्टर वगैरह तैयार हो गया है दोस्तों, है ना, कितने पद पर वैकेंसीज आ रही हैं, क्लास वाइज वैकेंसी डिटेल, उसके अलावा सैलरी दोस्तों मैं बताऊँगा इस वीडियो में आपको कि सैलरी जो है वो किस तरह से आपको मिलेगी, एग्जाम पैटर्न में क्या कुछ बदलाव हुआ है, जो नए नियमावली के तहत जो ये वैकेंसी आने वाली है दोस्तों, इसमें क्या कुछ बदलाव होने वाला है, ठीक ना। तो सारा ए टू जेड जानकारी मैं आपको दूंगा दोस्तों। और काफ़ी सारे छात्र ये भी कह रहे थे कि सर ये बताइए कि अदर स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, किस जिले में कितनी सीट है, तो सारा ए टू जेड जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दूंगा दोस्तों। तो बस आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, ठीक है ना। और दोस्तों अगर आप लोग चैनल पे पहली बार हो ना या फिर नए हो तो प्लीज़ यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। तो दोस्तों आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए बहुत सारे छात्र, लगभग लाखों छात्र ऐसे हैं दोस्तों जो कि इस बिहार शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे थे और आज से नहीं काफ़ी दिनों से दोस्तों, ठीक है। और ये जो भर्ती होने वाली है ना, Bihar seventh phase teacher vacancy होने वाली है, जिसमें नंबर ऑफ टोटल पोस्ट की बात करेंगे तो एक लाख अठहत्तर हज़ार से ज़्यादा नंबर ऑफ सीटें हैं दोस्तों, जिसमें कि दोस्तों अलग अलग क्लास वाइज वैकेंसी डिटेल है। देखिए क्लास वाइज वैकेंसी डिटेल आप लोग समझिएगा, कक्षा एक से लेकर के पाँच तक के जो टीचर्स हैं दोस्तों उसमें नंबर ऑफ सीटों की संख्या पिचासी हज़ार चार सौ सतहत्तर है। उसके अलावा क्लास सिक्स से लेकर के आठ तक के जो टीचर्स होंगे उसमें नंबर ऑफ सीट की अगर हम लोग बात करेंगे तो सत्रह सौ पैंतालीस सीटें हैं दोस्तों। और सबसे कम सीटें जो है आपको इसी क्लास सिक्स से लेकर के क्लास एट के बीच में देखने को मिलेगा, ठीक है ना। उसके बाद अगर हम लोग बात करेंगे क्लास नाइन्थ से लेकर के टेंथ के बीच में तो उसमें तैंतीस हज़ार एक सौ छियासी सीटें पर यह भर्ती आएगी दोस्तों। उसके अलावा क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ की अगर हम लोग बात करेंगे तो इसमें दोस्तों सत्तावन हज़ार छः सौ अट्ठारह सीटों पे ये वैकेंसी आने वाली है। टोटल को आप काउंट करेंगे ना तो एक लाख अठहत्तर हज़ार के आसपास जो है ये टोटल वैकेंसी आने वाली है दोस्तों। और लाखों छात्र इस भर्ती का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि इसका नोटिफिकेशन कब जारी किया जाएगा, अप्लाई डेट कब होगा, एग्जाम डेट कब आएगा। तो इस वीडियो में मैं आपको सारा सब कुछ क्लियर कर दूंगा दोस्तों। तो सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा जाता है। तो दोस्तों वे छात्र जो बीएड या फिर डीएलएड किए हों और साथ में दोस्तों सीटेट या बीटेट किए हुए हैं, ठीक है ना, तभी आप लोग अप्लाई कर सकते हो। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे एक सवाल आता है कि जो इस बार जो है सीटेट का एग्जाम देंगे वो क्या अप्लाई कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों ये चीज़ अभी क्लियर नहीं हुआ है, ये चीज़ तब क्लियर होगा जब इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा तब, ठीक है ना। तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन का आप लोग वेट कीजिएगा दोस्तों। लेकिन यहाँ पे क्वालिफिकेशन के तौर पे बीएड या डीएलएड होना चाहिए, साथ में आपके पास सीटेट का एग्जाम अगर आपने दिया हो तब जाकर के आप लोग अप्लाई कर सकते हो। नोटिफिकेशन की अगर हम लोग बात करेंगे ना दोस्तों, तो जो बीपीएससी यानी कि बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के जो सचिव हैं रवि भूषण जी, उन्होंने बताया है कि इसका नोटिफिकेशन जल्द ही यानी कि मई महीने में आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। और जो अप्लाई डेट यानी कि अगर एप्लीकेशन फॉर्म फिल की अगर बात करेंगे ना दोस्तों, तो जून के मंथ में इसका ऑनलाइन आवेदन आप लोग कर सकेंगे दोस्तों। और एग्जाम डेट इसका अगस्त में ऐसा बताया जा रहा है, एक्सपेक्टेड है दोस्तों कि एग्जाम जो है आपका अगस्त में होगा, ठीक है। ये चीज़ अभी क्लियर नहीं है, ये चीज़ तब क्लियर होगा दोस्तों जब इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा तो, ठीक है। काफ़ी सारे छात्र थे दोस्तों जो कि Bihar seventh phase teacher vacancy का इंतजार कर रहे थे, तो इस पर एक अपडेट आया था, तो मुझे लगा कि एक वीडियो बना करके आपको सारा जितने आपका डाउट है वो सारा क्लियर कर देना चाहता हूं मैं, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों देखिए, मैं आगे आपको बताऊंगा कि एग्जाम पैटर्न क्या होने वाला है। तो पिछली बार क्या था दोस्तों कि निगेटिव मार्किंग था, ठीक है। जो Bihar six phase teacher vacancy थी उसमें निगेटिव मार्किंग था दोस्तों, लेकिन इस बार आपका जो एग्जाम होगा वो ऑफलाइन होगा और कोई भी निगेटिव मार्किंग यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों, ठीक है ना। तो ये आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों, क्योंकि निगेटिव मार्किंग अगर होता है ना तो काफ़ी सारे बच्चे एग्जाम क्वालिफाई ही नहीं कर पाते हैं, क्योंकि अगर मान लीजिए वे थोड़ा सा भी तुक्का लगाते हैं और उनका गलत हो गया तो उनका निगेटिव मार्किंग में चले जाते हैं, इस वजह से वे गेन नहीं कर पाते हैं दोस्तों, क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट हम लोग बात कर लेते हैं कि सर ये बताइए कि इसमें सैलरी कितनी दी जाती है, ठीक है ना। वैसे एज वगैरह का क्राइटेरिया तो आपको मालूम होगा, सिलेबस भी आपको पता होगा दोस्तों कि अगर आप देखिए, अगर आप जो है बिहार शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे हैं ना और आपने बी एड डी एल एड वगैरह किया है तो आपको एज भी मालूम होगा, उसके अलावा सिलेबस भी पता होगा और ये सारी चीज़ें बताने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, ठीक है। मैं यहाँ पे केवल पॉइंट पे यानी कि जो मुद्दा है दोस्तों उस पर मैं बात करना चाहता हूँ, ठीक है। देखिए सैलरी की अगर हम लोग बात करेंगे तो क्लास वाइज वैकेंसी डिटेल की तरह यहाँ पे सैलरी अलग अलग रखी गई है, ठीक है ना। जैसे नंबर ऑफ सीटों की संख्या यहाँ पे अलग है, उसी प्रकार से यहाँ पे सैलरी भी अलग है दोस्तों। आप लोग यहाँ पे बगल में देख सकते हैं न्यूज़पेपर की कटिंग में यहाँ पे टी ए डी ए सहित जो है आपका टोटल जो है बताया जा रहा है कि सैलरी यहाँ पे कितना मिलेगा। फिर भी मैं एक बार बोर्ड पे बता देना चाहता हूँ। देखिए क्लास एक से लेकर के पाँच तक के जो टीचर होंगे दोस्तों उनको पैंतीस हज़ार सात सौ रुपये मंथली सैलरी दी जाएगी और इसमें टी ए डी ए दोनों इंक्लूड हैं दोस्तों। उसके अलावा क्लास सिक्स से लेकर के जो आठ तक के जो टीचर्स होंगे या जिसकी भर्ती इनके बीच में होगा उनको चालीस हज़ार अस्सी रुपये मंथली सैलरी दिया जाएगा। कक्षा नौ से लेकर के दस के बीच में जो टीचर्स होंगे, है ना, जो इन स्टूडेंट्स को पढ़ाएंगे तो उनको चौवालीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपये मंथली सैलरी दिया जाएगा। उसके अलावा कक्षा ग्यारह और बारह के जो टीचर्स होंगे, यानी कि जो कक्षा ग्यारह और बारह के स्टूडेंट्स को पढ़ाएंगे दोस्तों, उनके लिए सैलरी की बात करेंगे तो पैंतालीस हज़ार नौ सौ बीस रुपये पर मंथ सैलरी दिया जाएगा दोस्तों और इसमें इंक्लूड है टीए और डीए सहित, ठीक है ना। उसके अलावा दोस्तों अब सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि सर क्या अदर स्टेट वाले कैंडिडेट जो है इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं कि नहीं। ये जो बीपीएससी ने साफ तौर पे ये चीज़ क्लियर कर दिया है दोस्तों कि या तो आप भारत के निवासी होने चाहिए या फिर आप बिहार के जो है आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए।
यानी कि बिहार का परमानेंट निवासी अगर आप होंगे तभी जा कर के आप लोग अप्लाई कर सकेंगे इस बिहार शिक्षक भर्ती के लिए। अगर आपके पास बिहार का डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना। अब आप लोग के मन में ये सवाल आएगा और ये पूछेंगे कि सर फिर जैसे कि यूपी में होता है या फिर किसी अदर स्टेट में अगर वैकेंसी आती है तो अदर स्टेट के कैंडिडेट फिर क्यों अप्लाई करने लग जाते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये मुद्दा जो है आप लोग ये सवाल गवर्नमेंट से कीजिए, ठीक है ना। यहाँ पे मैं आपको कुछ नहीं कह सकता हूँ, इसके लिए आप आवाज़ इसके लिए आप आवाज़ उठा सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना। और उसके बाद ट्विटर कैंपेन वगैरह चला सकते हैं, ठीक है ना, वो चीज़ आप लोग कर सकते हो। उसके अलावा दोस्तों अगला सवाल है कि किस ज़िले में कितनी सीटें हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको पूरा दिखा दे रहा हूँ, देख लीजिए कि किस ज़िले में टोटल नंबर ऑफ सीटें कितनी हैं। बिहार में अलग अलग ज़िले हैं जिसमें कि अलग अलग सीटें पर ये वैकेंसीज आई है दोस्तों। बगल में आपको सभी कुछ दिख रहा होगा कि नंबर ऑफ टोटल सीटें कितनी है। आप दोस्तों वीडियो को पॉज करके डिस्ट्रिक्ट वाइज नंबर ऑफ सीटें कितनी है वो आप देख सकते हो। तो दोस्तों बहुत ही जल्द आपको बिहार शिक्षक भर्ती जो है इसका ऑनलाइन आवेदन देखने को मिलेगा दोस्तों, और लाखों छात्र इसका बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो बस आप लोग बहुत इंतजार कर चुके हैं दोस्तों, आपका इंतजार की घड़ी जो है अब समाप्त होने वाली है। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। देखिए अगर बिहार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल हो ना, सिलेबस से रिलेटेड, एज से रिलेटेड, सैलरी से रिलेटेड, या फिर बीपीएससी, देखिए क्योंकि आपको मालूम है कि बीपीएससी इसका एग्जाम जो है कंडक्ट करवाएगी इस बार, ठीक है ना। तो बीपीएससी क्यों जाना जाता है, वो एग्ज़ाम पैटर्न को सेट करने के लिए जाना जाता है दोस्तों, ठीक है ना। क्योंकि जब बीपीएससी एग्ज़ाम लेती है ना तो उसका जो वो पेपर सेट करती है उसकी बात ही अलग होती है। ये चीज़ आपको मालूम होगा, ये सब बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। वीडियो आपको कैसा लगा, आई होप कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो दोस्तों। यदि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर अगर आप लोग नए हो दोस्तों तो प्लीज़ यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। इस भर्ती के रिगार्डिंग आपका कोई भी सवाल हो ना दोस्तों तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, आप बेझिझक होकर के पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई भी दूंगा, ठीक है। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।